Hello students, study hack with Mahak channel में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि इससे प्रीवियस वीडियो में हमने python programming से रिलेटेड कुछ टॉपिक्स किए थे, जैसे इसकी करैक्टरिस्टिक्स, फीचर्स और introduction to python. आज हम करने जा रहे हैं python का एक सिंपल सा सिंटैक्स और इसको हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे C and C++ के सिंटैक्स से कि विच वन इज़ बेटर। अब किस एक्सटेंशन के साथ हम python की फाइल को स्टोर करते हैं, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए, क्योंकि सिंटैक्स या कोड वहीं पे तो रन होगा जब हमारी फाइल क्रिएट होगी होगी। फाइल कैसे क्रिएट करेंगे, किस एक्सटेंशन के साथ क्रिएट होगी वो file, dot P Y extension के साथ हमारी फाइल क्रिएट होगी python के लिए। इसका सिंटैक्स क्या होता है नॉर्मल सा, अगर मेरे को हेलो वर्ल्ड प्रिंट करवाना है तो प्रिंट ब्रैकेट्स लेंगे हम, देन कोट्स लगाएंगे एंड जो भी हमें प्रिंट करवाना है उस स्ट्रिंग को इसके अंदर लिख देंगे। अब हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे python को C++ को एंड C के सिंटैक्स को, जिसके अंदर हम सिंपल सा हेलो वर्ल्ड प्रिंट करवाएंगे। अब हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहला कोड देख रहे हैं C का। C लैंग्वेज में हम हेलो वर्ल्ड को अगर प्रिंट करवाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें कितने नंबर ऑफ लाइंस कोड को लिखना पड़ेगा, किस वे से लिखना पड़ेगा। फर्स्टली हम क्या करते हैं, C में hash include S T D I O dot H header file का यूज़ करते हैं, हैश इंक्लूड कोनियो डॉट एच का यूज़ कर सकते हैं। देन हम क्या लिखते हैं, इंट मेन, ब्रैकेट स्टार्ट हुआ इंट मेन का, और सिंपल सा हम क्या करेंगे, प्रिंटफ फंक्शन का यूज़ करेंगे, जो क्या काम करता है, प्रिंट करने का काम करता है उस स्ट्रिंग को या उस वैल्यू को जो इसके पैरामीटर्स में पास होती है। इसके पैरामीटर में कौन सी वैल्यू पास हुई है, डबल कोट्स में हेलो वर्ल्ड पास हुआ है, देन सेमी कोलन। अब हमने मेन का जो रिटर्न टाइप लिया था वो क्या लिया था, इंट, तो ये कुछ ना कुछ वैल्यू रिटर्न करेगा, इसलिए हम क्या करवा रहे हैं, रिटर्न जीरो कर रहे हैं और मेन के फंक्शन को हमने क्या किया, क्लोज कर दिया। अब जो हमने सी लैंग्वेज में कोड लिखा उसका आउटपुट हमारे पास क्या आया, हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया, जो भी हमने डबल कोट्स में लिखा हुआ था। और इस हेलो वर्ल्ड को प्रिंट करवाने के लिए सी लैंग्वेज में हमें कितने नंबर ऑफ कोड्स लिखने पड़े, वन। फर्स्ट तो है हमारे पास एस टी डी आई के लिए, सेकंड हमारे पास है कोनियो के लिए, इंट मेन के लिए, नेक्स्ट इंट मेन का ब्रैकेट स्टार्ट करने के लिए, प्रिंटफ फंक्शन के लिए, रिटर्न जीरो एंड जो मेन फंक्शन है उसका ब्रैकेट को क्लोज करने के लिए। तो हमें टोटल कितने नंबर ऑफ लाइंस का यूज करना पड़ा, सेवन। अब इसका आउटपुट आया सेवन टू एट लाइंस के अंदर, क्योंकि फर्स्ट दो तो हमने हेडर फाइल्स को इंक्लूड किया है, देन हमारे पास दो ब्रैकेट्स के लिए हैं, फोर हो गए हमारे पास एंड बचे हुए थ्री लाइंस। तो सेवन ब्रैकेट्स को हमने, ये सेवन नंबर ऑफ कोड्स को हमने क्या लिया है, यूज़ किया है सिर्फ एक सिंपल सा हेलो वर्ल्ड प्रिंट करवाने के लिए। अब हम देखते हैं कि यही हेलो वर्ल्ड हमें C++ language में प्रिंट करवाना है तो उसके लिए हमें कितने नंबर ऑफ लाइन का यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि सी में तो हमारे पास कितने लाइन ऑफ कोड का यूज़ हुआ है, सेवन एल ओ सी का। C++ में क्या है, hash include iostream dot H, hash include conio dot H, using namespace S T D, int main लगाया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया इंट मेन के, सी आउट क्या करेगा यहाँ पर, इसके अंदर जो स्ट्रिंग लिखी होगी उसको प्रिंट करेगा। स्ट्रिंग क्या लिखी हुई है, हेलो वर्ल्ड डबल कोट्स में एंड then semi colon. फिर से क्या है, मेन का रिटर्न टाइप इंट है इसलिए हमने रिटर्न जीरो लगाया, सेमी कॉलन लगाया, देन इसको क्या कर दिया हमने, ब्रैकेट को क्लोज कर दिया। इसका भी आउटपुट क्या आएगा, सेम ही आएगा, हेलो वर्ल्ड को प्रिंट कराया, लेकिन इस हेलो वर्ल्ड को प्रिंट करवाने के लिए हमें कितने लाइन ऑफ कोड का यूज करना पड़ा, one two three four five six seven eight, one line बढ़ गई हमारे पास कि इसके अंदर हमने कितना किया, एट एल ओ सी का यूज़ किया। अब हम देखते हैं कि यही लाइन ऑफ कोड को रिड्यूस करके python programming में अगर हेलो वर्ल्ड प्रिंट कराना तो कैसे करेंगे। अब यही हेलो वर्ल्ड हमने python में प्रिंट कराने के लिए क्या लिखा, प्रिंट फंक्शन का यूज़ किया। इसके अंदर क्या लगाया, कोट्स के अंदर हमने हेलो वर्ल्ड को लिखा और हेलो वर्ल्ड क्या कर दिया हमने, प्रिंट कर दिया। अब इसके लिए हमें कितने लाइन ऑफ कोड का यूज़ करना पड़ा, सिर्फ वन एल ओ सी का यूज़ करना पड़ा, मतलब वन लाइन ऑफ कोड का यूज़ करना पड़ा सिर्फ हेलो वर्ल्ड को प्रिंट कराने के लिए। अब देखो कितना डिफरेंस आया कि सी में हमने क्या किया था, सेवन लाइन ऑफ कोड का यूज़ किया था, वहीं C++ में हमने क्या किया था, एट लाइन ऑफ कोड का यूज़ किया था, और python में हमने क्या किया, रिड्यूस होके हम किस पे आ गए, वन लाइन ऑफ कोड पे आ गए। इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि python का जो सिंटैक्स है वो इजी टू लर्न है, इजी टू रीड है, और सबसे पहले हम इसको क्या बोलेंगे कि बिगनर्स लैंग्वेज है। बिगनर्स लैंग्वेज इसलिए क्योंकि इसको रीड करना ईजी है और सिंपल लाइंस में, कम लाइन ऑफ कोड में हम क्या कर सकते हैं, अपने टास्क को परफॉर्म करवा सकते हैं। लाइन ऑफ कोड में ही हम क्या कर सकते हैं, अपने टास्क को परफॉर्म करवा सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हम क्या देखते हैं कि difference between the Python and C plus plus. C plus plus programming language और python programming लैंग्वेज में क्या डिफरेंस है और उनके पैरामीटर्स क्या क्या हैं वो देखते हैं। फर्स्ट पैरामीटर है हमारा हिस्ट्री या कहें कि डेवलपमेंट। python को कब और किसने डेवलप किया? जोर्डियो वैन रोसम ने 1991 में इसको डेवलप किया एंड C++ को ब्यार्ने स्ट्राउस्ट्रप ने 1980 में डेवलप किया।
नेक्स्ट है हमारे पास कोड। python में क्या होता है, बिल्कुल फ्यूवर्स लाइन ऑफ कोड होता है सिंपल से टास्क को परफॉर्म करवाने के लिए। वहीं C++ में हेलो वर्ल्ड प्रिंट करवाने के लिए भी आपने भी देखा कि python में हेलो वर्ल्ड को प्रिंट करवाया हमने सिर्फ वन लाइन ऑफ कोड में, और C++ में भी कितने लाइन ऑफ कोड लगे, एट लाइन ऑफ कोड। इसलिए python का क्या है सिंटैक्स, और जो लाइन ऑफ कोड है वो फ्यूवर्स है, और C++ का क्या है, लॉन्ग लाइन ऑफ कोड है। नेक्स्ट है हमारे पास गार्बेज कलेक्शन। python क्या करता है, गार्बेज कलेक्शन को सपोर्ट करता है। C++ क्या है, इसको सपोर्ट नहीं करता, लेकिन फिर भी हम इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं अगर हम चाहें तो। नेक्स्ट है हमारे पास नेक्स्ट है हमारे पास सिंटैक्स। सिंटैक्स वाइज अगर हम इसमें डिफरेंस देखें तो क्या डिफरेंस आता है Python and C++ में कि python क्या होता है, शॉर्ट हैंडेड सिंटैक्स होता है। शॉर्ट हैंडेड सिंटैक्स मतलब क्योंकि इसके अंदर शॉर्ट हैंडेड क्यों है, क्योंकि इसके अंदर हमारे पास बहुत सारी बिल्ट इन लाइब्रेरीज आ जाती हैं जो पहले से ही प्री डिफाइंडेड है, उनको पता है कि किस फंक्शन का क्या काम है। अगर मुझे इनपुट देना है तो उसके लिए इनपुट फंक्शन है मेरे पास, आउटपुट लेना है तो उसके लिए अलग फंक्शन है, प्रिंट नाम से फंक्शन है। अगर सॉर्टिंग करनी है तो उसके लिए अलग फंक्शन है सॉर्ट नाम से। लेकिन C and C++ में हमें क्या करना पड़ता है, हर एक टास्क को परफॉर्म करवाने के लिए उसको एक अलग से कोड को डिफाइन करना पड़ता है। इसलिए python में तो शॉर्ट हैंडेड हमारा सिंटैक्स आता है, लेकिन सी में क्या आता है, सी और C++ में लॉन्ग सिंटैक्स आते हैं। अभी मैंने आपको ऊपर जो था कंपैरिजन करके भी दिखाया कि C and C++ में और python में एक सिंटैक्स वाइज डिफरेंस क्या आता है, लाइन ऑफ कोड का डिफरेंस आता है और लर्निंग का डिफरेंस आता है कि किसको हम इजीली जल्दी लर्न कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास कंपाइलेशन। कंपाइलेशन में क्या होता है, python की जो फाइल होती है, प्रोग्राम होता है, उसको हम इंटरप्रिएट करते हैं बाय द इंटरप्रेटर. और C++ की जो फाइल होती है, लाइन ऑफ कोड्स होते हैं, उनको हम क्या करते हैं, प्री कंपाइल्ड करते हैं बाय द कंपाइलर. अब मैंने आपको ये लाइन पहले से ही बता दी थी वीडियो के शुरुआत में ही कि python को हम क्या करते हैं, इंटरप्रेट करते हैं। मतलब python का जो लाइन ऑफ कोड होगा वो वन बाय वन, जैसे अगर हमने किसी भी टास्क को परफॉर्म करवाने के लिए फोर लाइन ऑफ कोड लिखा दोनों ही लैंग्वेजेस में, तो वो क्या करेगा कंपाइलर, उन चारों लाइंस को एक साथ कंपाइल करेगा और उसके अंदर बताएगा कि इसके अंदर अगर एरर है तो कौन सी लाइन में है, नहीं तो उसको कंपाइल कर देगा और ट्रांसलेट कर देगा। लेकिन python क्या करता है, उसको वन बाय वन चेक करेगा। पहले फर्स्ट लाइन को चेक करेगा, एरर नहीं है तो नेक्स्ट वाली लाइन को एग्जीक्यूट करेगा, इंटरप्रेट करेगा। अगर उसको किसी भी एक लाइन में, मिड वाली लाइंस में भी अगर एरर मिल जाता है तो वो नेक्स्ट वाली लाइंस को चेक नहीं करेगा, वहीं पे क्या कर देगा, टर्मिनेट कर देगा प्रोग्राम को।
नेक्स्ट है हमारे पास स्पीड वाइज डिफरेंस क्या होता है। अब इतनी सारी प्री डिफाइंड लाइब्रेरीज हैं, लाइन ऑफ कोड भी कम है, लेकिन ये डिफरेंस क्या है, अलग है। python हमारा स्लो होता है अगर हम कंपेयर करें इसे C++ से। C++ एक फास्टर programming लैंग्वेज है, लेकिन python क्या है, एक स्लोअर programming लैंग्वेज है। इफिशिएंसी वाइज देखें, इफिशिएंसी क्या है इसकी, मोर है किसी भी काम को करने के लिए, किसी भी टास्क को परफॉर्म करने के लिए, और C++ की इफिशिएंसी लेस है। लेस इफिशिएंसी क्यों है? क्योंकि कोई भी अगर मुझे परफॉर्म करना है टास्क, सपोज करो मैंने सॉर्टिंग करनी है, तो सॉर्टिंग करने के मेरे पास डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स हैं, उनको इम्प्लीमेंट करने के लिए मुझे बहुत लाइन ऑफ कोड लिखना पड़ेगा, पता नहीं कितने number of line of code लिखना पड़ेगा। सेम एज इट इज अगर यही मेरे को python में करना है तो मुझे बना बनाया फंक्शन मिला हुआ है सॉर्ट नाम से, तो वो क्या हुआ हमारे लिए इफिशिएंट हुआ। नेक्स्ट है हमारे पास नेचर। नेचर हम देखें तो python डायनामिकली टाइप्ड होता है और C++ क्या होता है, स्टैटिकली टाइप। डायनेमिक और स्टैटिक में क्या डिफरेंस होता है? स्टैटिक होता है फिक्स्ड, स्टैटिक का मतलब ही होता है फिक्स्ड लैंग्वेज, मतलब जो एक बार लिख दिया कोड वो फिक्स हो चुका। लेकिन python में क्या होता है, डायनेमिकली हम इसे चेंज कर सकते हैं। डायनेमिकली मतलब जिसे हम चेंज कर सकें, जो फिक्स ना हो। नेक्स्ट है हमारे पास एक्सटेंशन। और जब हम python की फाइल को सेव करते हैं तो उसका एक्सटेंशन हम क्या रखते हैं, डॉट पी वाई से रखते हैं, जिसका मतलब क्या है, जिससे हमें ये पता लगता है कि फाइल किसकी है, python की है। नेक्स्ट क्या है, अगर मुझे C++ की फाइल को सेव करना है तो उस फाइल को मैं किस एक्सटेंशन के साथ सेव करूं, डॉट सी पी पी एक्सटेंशन के साथ हम सेव करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास different by the function. Function wise क्या डिफरेंस होता है python में, do not have the restrictions on the type of the argument and the type of their return type. अब जैसे हम कोई भी फंक्शन लिखते हैं, फंक्शन का हमें पता होता है कि हमें उसके अंदर आर्ग्यूमेंट्स देने हैं या नहीं देने, ब्लैंक रखना है। अगर आर्ग्यूमेंट्स देनी है तो कि-, कितने नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट्स देने हैं, उनका डेटा टाइप क्या होना चाहिए और हमने जो फंक्शन लिया है उसका रिटर्न टाइप क्या होना चाहिए, इस पर कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है python में। लेकिन वैसे ही अगर हम देखें C++ में तो इसके अंदर रिस्ट्रिक्शंस हैं, हमें डेटा टाइप का, रिटर्न टाइप का, नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट्स और नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट्स के टाइप्स का क्या करना पड़ता है, डिफरेंस देखना पड़ता है और रिस्ट्रिक्शंस देखने पड़ता है कि हमें उसको पहले से डिफाइन करना पड़ेगा। इसका डेटा टाइप ये है, इसका रिटर्न टाइप ये है, नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट्स इतने हैं। तो function can accept and return type of the value which is already defined. उसके अंदर क्या करना पड़ता है, हमें डिफाइन करना पड़ता है वेरिएबल्स को, फंक्शंस के नेम्स को।
इसी वजह से हम क्या कह सकते हैं कि python अभी तक जितने भी हमने डिफरेंस पढ़े हैं कि python क्या है, हाई लेवल लैंग्वेज है और इजी टू रीड है, इसलिए हम क्या रखते हैं फर्स्ट नंबर पे अगर हम कोई भी programming का चार्ट बनाएंगे तो फर्स्ट नंबर पे किसका नेम आएगा हमारे पास, python का। देन हम किसका नाम रख सकते हैं, c++ का। अब तक जितने भी programming, जितने भी हमने यहाँ पर डिफरेंसेस देखे हैं उस डिफरेंसेस में python जो है वो विन रहा है, सिवाय कि एक स्पीड के, स्पीड को लेकर, क्योंकि इसकी स्पीड क्या है, स्लो है अगर कंपेयर करें तो c++ से। और नेक्स्ट डिफरेंस देखते हैं हम, scope of variable. Scope of variables क्या होते हैं या वेरिएबल्स ही क्या होते हैं, हमने पढ़ा था कि वेरिएबल्स क्या होते हैं जो डायनेमिक नेचर के होते हैं, फिक्स नहीं होती उनकी वैल्यू। जैसे हमने वेरिएबल ले लिया इंटीजर टाइप का, ए एंड बी ले लिया, तो वो क्या है, वेरिएबल्स है। हम उनके अंदर हर बार अलग-अलग वैल्यूज़ को एंटर कर सकते हैं, वो उनकी वैल्यू को वो स्टोर कर कर नहीं रखेंगे। उनकी वैल्यू कब तक स्टोर रहेगी, जब तक कंपाइलेशन चल रहा है या इंटरप्रेट हो रहा है प्रोग्राम। अब हम देखते हैं उनका स्कोप कहाँ से कहाँ तक है। Variables are accessible even outside the loop. Python में हम क्या करते हैं, हम कहीं से भी किसी भी लूप में या लूप से बाहर, किसी भी फंक्शन से बाहर, मेन फंक्शन, मेन फंक्शन तो होता ही नहीं है इसके अंदर, किसी भी फंक्शन से बाहर या आउटसाइड द प्रोग्राम हम क्या कर सकते हैं, वेरिएबल्स का यूज़ कर सकते हैं। इनका स्कोप क्या होता है, आउटसाइड द बॉक्स होता है। वहीं c++ को हम देखें तो इनका स्कोप क्या होता है, लिमिटेड होता है विद इन अ लूप। अगर हमने लूप के अंदर किसी वेरिएबल को लिया है तो उसका स्कोप क्या है, उस लूप के अंदर तक है। फंक्शन नंबर वन में अगर मैंने ए नाम से कोई वेरिएबल लिया है तो उसको बी नाम के फंक्शन में कोई नहीं जानता, वो सिर्फ ए नाम का जो फंक्शन है उसी तक सीमित रहेगा। उसका लिमिट है कि उसको स्कोप क्या है उतना ही है। तो ये थे हमारा difference C and C plus Python and c++ के बीच में। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आती हैं तो इसे like share and subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि हमारे, हमारा मोटिवेशन बना रहे और आप, हम आपके लिए नई नई वीडियो लेकर आते हैं।